Hello people, welcome to education for all. और आज का हमारा टॉपिक रहेगा वो है Physiography and drainage. ठीक है, क्वाइट इजी चैप्टर है if we understand the logic. ठीक है, थोड़ा सा सेंस यहाँ पे लगाना पड़ेगा, अगर आप उस चीज़ को समझ जाओगे तो chapter will be very easy for you. Now question है what is physiography, physiography क्या होता है, और उसके बाद समझते हैं ड्रेनेज क्या होता है। ये दो टर्म आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब Physiography क्या होता है कि किस तरह से चीज़ें बनी हुई हैं, हाउ थिंग्स आर मेड। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल जो हमारा इंडिया है उसमें हिमालय कैसे फॉर्म हुआ। ठीक है, अब मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे देखते हैं, लेट्स इग्नोर करिए सभी चीज़ों को। जैसे ये स्ट्रेट लाइन है, अब यहाँ पे नोटिस करेंगे ये माउंटेन बना हुआ है। ठीक है, यहाँ पे ऐसे करके प्लेटू है। अब ये पर्सन यहाँ पे एक जो पर्सन है ही इज़ वॉकिंग, ठीक है, ये वॉक करते हुए जा रहा है। अब ये जो जगह है ये उठी हुई है। ठीक है, दिस इज़ अ माउंटेन। अब ये उठा हुआ पार्ट जो है उसको पता चल रहा है, ये एक टोपोग्राफी रिलीफ है, इसको हम कहते हैं रिलीफ। तो इंडिया का जो मैप है उसको हम लोग नॉर्मली देखेंगे तो फ्लैट दिखेगा। ठीक है, अब as you can see this is India का मैप। ठीक है, नाउ ये ग्लोब में इंडिया का हम मैप देख रहे हैं। अब जनरली हमको मैप कैसा दिखता है, जनरली मैप हमको इस तरह का दिखता है, बट क्या पूरा जो इंडिया है या पूरा वर्ल्ड है वो फ्लैट बिल्कुल इसी सरफेस जैसा है, बिल्कुल इस सरफेस जैसा है? No, it's not the case, ऐसा नहीं है। यहाँ पे कुछ चीज़ें हाइट में ऊपर हैं, कुछ चीज़ें हाइट में नीचे हैं, राइट। तो that's what topography is all about. और उसी को जब हम स्टडी करते हैं, Physiography का मतलब ये होता है फिजिकल फीचर क्या है उस स्पेसिफिक रीजन का। अब यहाँ पे जैसे हम देख, अब मैंने इसको टेरेन के ऊपर फिक्स कर दिया है। अभी अगर आप इस पर नोटिस करेंगे तो जैसे ही मैं जूम इन करता हूँ इसके अंदर, ठीक है, विल गो टू मुंबई, ठीक है, जैसे ही हम यहाँ पे जूम इन करेंगे बहुत सारा रीजन आपको थोड़ा सा अपलिफ्टेड हुआ दिखेगा। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला जो रीजन है दिस इज अपलिफ्टेड। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए बहुत सारी वैली है, उसके साथ में माउंटेन्स हैं, ठीक है, रिवर्स हैं। अब ये चीज़ें हमको नोटिस में आ रही होंगी। ठीक है, अब ये देखिए ये बहुत सारा रीजन जो है ये अपलिफ्टेड है, दे आर नॉट स्टेबल, कोई भी चीज़ ऐसी स्टेबल नहीं है, ये सब अपलिफ्टेड है। ठीक है, इससे हमको ये पता चलता है कि हमारा जो सरफेस है, लैंड सरफेस है, वो स्टेबल नहीं है। ठीक है, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए था कि जो इंडिया का मैप है भले वो ऊपर से फ्लैट दिखता है बट इट्स नॉट फ्लैट। तो उसी को जब हम अंडरस्टैंड करते हैं कि मान लीजिए यहाँ से रिवर फ्लो हो रही है, अब ये जगह माउंटेन है, ये जगह फ्लैट है, तो ऐसा क्यों है, क्या कारण है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको जूम आउट करूँ तो आप पूरे इंडिया में इस तरह के देख सकते हैं। ठीक है, अगर आप नॉर्थ साइड में विजिट करेंगे तो आपको हिमालय भी नज़र आएगा। ठीक है, हिमालय देखिए बहुत ज़्यादा अपलिफ्टेड माउंटेन्स है, ये पूरे के पूरे हिमालय की जोन है। ठीक है, ये पूरा हिमालय है। तो अगर आप इसको नोटिस करेंगे तो ये कितना ज़्यादा चेंजेस है, वेरिएशन है, ठीक है। I think अब तक आपको समझ में आ चुका होगा कि इंडिया किस तरह से बनी हुई है, इंडिया का फिजिकल फीचर क्या है, मेन लैंडफॉर्म्स क्या हैं, इनके बारे में हम थोड़ा डिटेल में अभी अंडरस्टैंड करेंगे। बट आपको एक हल्क एक ब्रॉडर ओवरव्यू आ चुका होगा कि Physiography क्या होती है, उसको किस तरह से समझा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम लोग एक समझने की कोशिश करें, बिफोर अंडरस्टैंडिंग अबाउट Physiography, हम एक बार समझने की कोशिश करते हैं ये ड्रेनेज क्या होता है। देखो मान लो एग्जांपल है, this is a river flowing around, ठीक है, ये रिवर फ्लो हो रही है। अब ये रिवर को बहुत सारी जो होगी जो उसको पानी ला के देगी, that will be known as a tributary. जो मतलब मान लीजिए अब ये रिवर जो है इससे एक रिवर नई बन गई और ये पानी यहाँ से लेके जा रही है, तो उसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटरी। यानी जो पानी उससे लेती है वो ट्रिब्यूटरी हो जाती है, जो पानी लेके जाती है उससे उसको हम कहेंगे डिस्ट्रीब्यूटरी। समझ में आया चीज़? ठीक है। अब ये पूरे सिस्टम को, मतलब एक रिवर होगी वो उससे बहुत सी छोटी छोटी रिवर बनेगी भी, उस पर बहुत सारी छोटी छोटी रिवर आके मिलेगी भी, ठीक है, बहुत सारी छोटी छोटी रिवर आके मिलेगी भी। अब ये पूरे सिस्टम को हम कहते हैं ड्रेनेज बेसिन, ठीक है। कितना स्प्रेड है, for example in India if we talk about, तो सबसे बड़ा जो ड्रेनेज बेसिन है तो जो गंगा रिवर बेसिन है, मैं आपके लिए जूम करता हूँ चीज़ को। अब यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे होगे, this is Ganga river basin, ठीक है, ये जो है ये गंगा का रिवर बेसिन है। अब यहाँ पे देखिए आप नोटिस कर पाएंगे कि ये गंगा है। अब गंगा के अलावा आजू बाजू में बहुत सारी छोटी छोटी रिवर भी हैं, जैसे कोसी हुई, गंडक हुई, ये सोन हुई, ठीक है, फिर उसके बाद में घाघरा हुआ, राप्ती हुई, गोमती हुई, यमुना हुई, रामगंगा, शारदा, आगे जाएंगे तो कोसी, काली, ये सारी रिवर भी गंगा में जाके मर्ज हो जाती हैं, ठीक है। अब ब्रह्मपुत्रा भी लेटर ऑन बांग्लादेश में मर्ज होगी। तो ये जो पूरा जो ये रीजन बन रहा है, जो वेब बन रहा है, इस वेब को कहा जाता है ड्रेनेज बेसिन। तो सबसे बड़ा जो ड्रेनेज बेसिन है वो गंगा रिवर का है, ठीक है। एक ब्रॉडर ओवरव्यू मैंने आपको दे दिया इस चीज़ के रिगार्डिंग। ऐसे ही पूरी इंडिया में अगर आप नोटिस करेंगे तो बहुत सारे ड्रेनेज बेसिन बने हुए हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे गंगा के बारे में स्टडी किया है, यहाँ पे यमुना के बारे में है, यहाँ पे इंडस के बारे में है, यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा के बारे में है। फिर सदर्न स्टेट में अगर हम मूव करेंगे तो यहाँ पे हमको कावेरी मिलती है, यहाँ पे गोदावरी मिलेगी, यहाँ पे नर्मदा मिलेगी, तापी मिलेगी उसके नीचे, ठीक है। ऐसे बहुत सारे जो है बेसिन बने हुए हैं, हम सबके बारे में ब्रॉडर ओवरव्यू तो सबके बारे में ले लेंगे, ठीक है। आप ट्राई करिएगा कि जितना हो सके उसको अंडरस्टैंड करने के लॉजिक से, पर्सपेक्टिव से समझने की कोशिश करिएगा कि जो भी चीज़ें आप आप उसे रट्टा मारने की कोशिश करेंगे कि नाम याद करने की कोशिश करेंगे, फैक्ट्स याद करने की कोशिश करेंगे। Of course it is needed, but वो कैसा है, सेकंड या थर्ड आप रीडिंग जब करेंगे तब आपको वो चीज़ें याद रखनी है। लेकिन फिलहाल फॉर the time being आपको सिर्फ कंसेप्ट समझना है। ये लेक्चर का आउटकम ये है कि आपको सारी चीज़ें समझ में आए, ठीक है। ओके, मूव करते हैं हम लोग आगे। अब यहाँ पे ये इंडिया के हमने रिवर सिस्टम समझ लिए। अब हम समझते हैं कि इंडिया का जो मेजर लैंडफॉर्म है, ये लैंड रीजन है, वो किस तरह का है, ठीक है, उसको भी समझने का ट्राई करते हैं हम लोग। अब यहाँ पे अगर देख पाएँगे तो जो मेजर लैंड सिस्टम है इंडिया का, उसके बारे में भी एक ओवरव्यू ले लेते हैं हम लोग। अब देखिए नॉर्थ में जो सबसे बड़ा रेंज है ना, उसको कहा जाता है काराकोरम रेंज। आपने इनके बारे में सुने होंगे सियाचिन ग्लेशियर। तो सियाचिन ग्लेशियर जो है हमारा वो एग्जैक्टली यहाँ पे है, ठीक है, एग्जैक्टली इस, इस लोकेशन पे है सियाचिन ग्लेशियर। यहाँ पे हमारा एक बहुत बड़ा पीक भी है जिसको पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा है, पाकिस्तान पी, पा, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर है, ठीक है, पीओके कहा जाता है उसे, ठीक है। आप गूगल में अगर इस चीज़ को चेक करेंगे, देखिए लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था, गूगल में जब आप चेक करेंगे तो ये वाला जो रीजन है ना, ये पाकिस्तान दिखाता है कि ये पाकिस्तान के अंदर है, जो कि गलत इन्फॉर्मेशन है। और ये वाला रीजन जो है ये चाइना को डेडिकेटेड किया जाता है। बट ये इंडिया का मैप कुछ ऐसा दिखता है, मतलब ऊपर का ये हिस्सा जो है ये दोनों कंट्रीज को मिल जाता है, चाइना और पाकिस्तान को, और ये हमारा मैप ऐसे दिखाता है, जो कि गलत इन्फॉर्मेशन है। हमको यही मैप रेफर करना है कि ये जो रीजन है ये इंडिया को बिलोंग करता है, ठीक है। आप इंटरनेट पे भी सर्च करेंगे कि इंडिया का सबसे हाईएस्ट पीक कौन सा है, ठीक है, तो उसमें आपको बताया जाएगा कि काराकोरम रेंज है। यहाँ पे आप सिक्किम में अगर ट्रैवल करते हैं, सॉरी काराकोरम नहीं, कंचनजंगा, कंचनजंगा जो है सबसे वर्ल्ड का थर्ड हाईएस्ट पीक है और ये सिक्किम में आता है, ठीक है, ये सिक्किम में आता है, आप यहाँ नोटिस कर सकते हैं। अब ये सबसे हाईएस्ट पीक है, लेकिन आप इंटरनेट पे चेक करेंगे तो इसको बताया जाएगा कि के टू सबसे ऊँचा माउंटेन है, तो उसको आपको इग्नोर करना है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हमने बात कर रहे थे काराकोरम रेंजेस की, this is a Karakoram ranges, ठीक है, उसके आगे लद्दाख रेंजेस हैं, then you have a Zanskar mountain, ठीक है। अब हिमालय जो है ना वो तीन पार्ट में बाइफर्केटेड है ब्रॉडली, ठीक है, हिमालय तीन पार्ट में बाइफर्केटेड है। तो सबसे ऊँचा जो माउंटेन है उसको कहा जाता है ग्रेटर हिमालय, ठीक है। सेकेंड नंबर पे जो माउंटेन होता है उसको कहा जाता है मिडिल हिमालय, और सबसे नीचे जो आता है लेसर हिमालय। फिर एक रेंज आती है जिसको कहा जाता है शिवालिक रेंज, लेकिन आपकी बुक्स के अंदर इनके बारे में मेंशन नहीं है लेसर हिमालय, तो हम इसको इग्नोर करेंगे। अब जो ग्रेटर हिमालय है उसको कहा जाता है हिमाद्री, जो मिडिल हिमालय होता है उसको कहा जाता है हिमालय, और जो सबसे लोअर पार्ट जिसको हम कहते हैं उसमें शिवालिक। अब शिवालिक रेंज में ही आपके जो ये उत्तराखंड हुए और मेजर हिल स्टेशन जो नॉर्थ इंडिया में है वो सारे स्टेट जो हैं वो शिवालिक रेंज में ही फॉल होते हैं। कुछ जो स्टेट्स हैं जैसे पंजाब, नॉट पंजाब, जम्मू कश्मीर हुआ, ठीक है, अब तो वो स्टेट नहीं है, अब तो यूनियन टेरिटरी बन चुका है। हिमाचल प्रदेश हुआ, सिक्किम हुआ, अरुणाचल प्रदेश हुआ, ये ग्रेटर हिमालय में फॉल होते हैं और मिडिल हिमालय में फॉल होते हैं। बट इसके अलावा जो नीचे उसके थोड़ी नीचे साउथ में स्टेट आते हैं वो शिवालिक रेंज में फॉल होते हैं। अब ये जो है ये हमारा नॉर्थ indian प्लेन है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे तो ये है आपका सतपुरा रेंज, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अरावली हिल्स हैं, अरावली रेंजेस हैं, ये आपकी ब्रह्मपुत्र रिवर है।
ठीक है, और देखते हैं क्या है हमारा। अब यहाँ पे ये चीज़ को नोटिस करिएगा, यहाँ पे दिया हुआ है सह्याद्री रेंजेस, ठीक है। सह्याद्री रेंजेस जो टर्म है ये Maharashtra में यूज़ किया जाता है और गोवा और कर्नाटक में यूज़ किया जाता है। बट अगर हम बात करें वेस्टर्न घाट वर्ड की, तो वेस्टर्न घाट पूरे इंडिया में यूज़ किया जाता है और वेस्टर्न घाट शुरू होता है गुजरात से, इस तरह से ये फॉर्मेशन होता है और ये ख़त्म होता है हमारा कन्याकुमारी तक, ठीक है। तो टोटल कितने नंबर स्टेट्स में अगर घूमता है वेस्टर्न घाट, तो आपका आंसर होगा सिक्स। मैं लिस्ट कर देता हूँ, सबसे ऊपर आता है गुजरात, फिर आता है Maharashtra, फिर आता है गोवा, फिर Karnataka, Tamil Nadu and Kerala. These are the six state जिसमें वेस्टर्न घाट है। अब यहाँ पे अगर आप इमेज में जाके चेक करेंगे तो ये एल्टीट्यूड दिया हुआ है, तो सबसे ज़्यादा एल्टीट्यूड कौन से रीजन का है उसको आप एक बार चेक कर सकते हैं। मैप में इसको स्टडी करना होता है, ठीक है, स्केल कहा जाता है इसे। ओके, अब मूव करते हैं आगे। ये कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको आपको सिर्फ देख के ऑब्जर्व करना है। तो ऑलरेडी मैंने इसके बारे में बहुत डिटेल में आपको बता चुका हूँ, आप इसको खुद सॉल्व कर लीजिएगा घर पे। अगर इनकेस आपको समझ में नहीं आता है प्लीज़ मेंशन करिएगा, I will definitely try to help you out, ठीक है। ओके, अब हमने स्टडी की है इंडिया के Physiography मैप की। Let's study about Brazil as well. अब ब्राजील जो है आपको पता होगा साउथ अमेरिका में आता है, ठीक है, Brazil fall in South America, ठीक है। अब साउथ अमेरिका जो है कॉन्टिनेंट के अंदर फॉल होता है, उसके अंदर one of the largest country में से ये है। यहाँ पे मैंने बताया था कि हम यहाँ पे जो है लंग ऑफ the earth है, जिसको कहा जाता है अमेज़न। और अमेज़न जो नाम पड़ा है वो पड़ा है because ये अमेज़न बेसिन में है। अब आपको बेसिन ऑलरेडी मैंने पढ़ाया, ये रिवर है, उसके आजू बाजू में बहुत सारी छोटी मोटी रिवर आएंगी और ये रिवर जो पूरा एक सर्कल बनेगा, जो वेब बनेगा, उस वेब को कहा जाता है बेसिन। एज यहाँ पे आपको पता होगा सबसे बड़ी रिवर जो है हमारी यहाँ पे है अमेज़न, और अमेज़न को बहुत सारी छोटी रिवर भी मिक्स करती हैं और उसका सबसे बड़ा जो चंक है यानी सबसे बड़ा हिस्सा है वो शेयर करता है ब्राजील, ठीक है। इसीलिए Brazil is one of the very important state जब हम अमेज़न की बात करते हैं। अब ब्राजील के अंदर और भी बहुत सारी चीजें हैं। फॉर एग्जांपल ब्राजील में अगर नॉर्थ में जाओगे तो नॉर्थ में एक कंट्री है इसका नाम है गुयाना। अब गुयाना की वजह से यहाँ पे नाम आया है गुयाना हाईलैंड्स। हाईलैंड जनरली आप एक तरह से सकते हो एक प्लेटू काइंड ऑफ रीजन होता है। प्लेटू क्या होता है? प्लेटू मतलब this is a land और उसमें ना एक छोटी सी एरिया होगी जो कि टेबल जैसी होगी, और लेकिन बाकी सारे एरिया ऊपर का हिस्सा फ्लैट होगा, लेकिन जो बाकी एरिया है जो ये जैसे सीधी एरिया होती है ना उसको कहा जाता है प्लेन। अब ये पूरी प्लेन एरिया से प्ले, इसका ऊपर का हिस्सा तो प्लेन है, लेकिन ये बाकी एरिया से थोड़ी ऊपर उठी हुई है, तो जनरली ऐसे रीजन को कहा जाता है प्लेटू। और जो साउथ अमेरिकन रीजन है उसमें हाईलैंड शब्द यूज किया जाता है, तो कंफ्यूज मत होना, it's kind of a plateau region, ठीक है। उसके साथ में अगर आप नोटिस करेंगे यहाँ पे बहुत सारी रिवर्स के बारे में भी दिया हुआ है, ठीक है, आप रीड कर सकते हैं, मैं जूम कर देता हूँ आपके लिए।
यहाँ पे नेग्रो रिवर है, जापुरा रिवर है, पूरस रिवर है, ठीक है। अमेज़न रिवर के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ। मैराजो आइलैंड यहाँ पे है, ठीक है। उसके साथ में पेंटेनल है, ठीक है। इनकी कैपिटल ब्राजीलिया है यहाँ पे, ठीक है। Then you have, यहाँ पे अगर नोटिस करेंगे तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो जनरली पूछी जाती है, ब्राजीलियन हाईलैंड, ठीक है। इसको कहा जाता है ब्राजीलियन शील्ड एज वेल, क्योंकि देखो बहुत सारी विंड जो है ना, अब एक सिचुएशन क्रिएट करते हैं, लाइक ये एक एरिया है, लैंड का एरिया है, ठीक है। अब इस लैंड एरिया में ये वाला रीजन जो है ना, यहाँ पे एक माउंटेन है। तो मुझे बताइए यहाँ से अगर कोई हवा आती है, ये जो हवा है इस तरफ ट्रैवल कर रही है, ठीक है, इस जगह ट्रैवल कर रही है, तो ये मुझे बताइए क्या ये हवा इस रीजन को हिट कर पाएगी? नहीं कर पाएगी ना। क्यों? क्योंकि ये माउंटेन जो है, इस माउंटेन ने उस चीज़ को ब्लॉक कर दिया है। तो अब क्योंकि ब्लॉक किया, अब शील्ड क्या करता है? शील्ड क्या कर, शील्ड क्या आप कह सकते हो एक तरह से गार्डिंग का काम करता है, प्रोटेक्शन देता है। जैसे हमारे लिए हम कह सकते हैं कि ठंडी के मौसम में ना इंडिया में ना बर्फ जम जानी चाहिए थी। Yes, it's a fact, India में बर्फ जम जाती, लेकिन क्यों नहीं जम पा रही है? इसका कारण ये है स्नोफॉल हाई नहीं हो पाता है। जम्मू कश्मीर, थोड़ा सा नॉर्थ पंजाब रीजन, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, अगर ये रीजन को हम इग्नोर करें तो मेजोरिटी ऑफ द रीजन में आप देखेंगे स्नोफॉल नहीं होता है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को इंक्लूड करके तो वहां पे आप देखेंगे कि स्नोफॉल नहीं होता है। The reason is why, actually में ठंडी के रीजन में साइबेरिया से ना बहुत ठंडी हवाएं इंडिया की तरफ ट्रैवल करती हैं। अब ट्रैवल करती हैं तो कहाँ चले जाती हैं रास्ते में? कहीं नहीं जाती हैं, बीच में उनको मिलते हैं माउंटेन्स। और ये माउंटेन क्या है? ये हमारे हिमालय हैं, ठीक है, हिमालय मिलते हैं हमको। अब ये हिमालय की वजह से क्या होता है आउटकम? अब हिमालय के मिलने की वजह से ये जो हवाएं हैं हिमालय से टकराती हैं और वहीं पे रुक जाती हैं। यानी हिमालय हमारे लिए यही सेम काम कर रहा है जो इस एग्जाम्पल में ये माउंटेन कर रहा है। यानी जो ठंडी हवाएं हैं, जिसकी वजह से इंडिया को जो क्लाइमेट है वो बहुत ज़्यादा ठंडी के टाइम पे भी ऐसा नहीं होता है कि minus forty degree, minus fifty degree पहुंच चुका है, जीरो डिग्री हार्डली पहुंचता है मेजोरिटी ऑफ द इंडिया में, ठीक है। सो, यहाँ पे आपने क्या समझा? यहाँ पे ये जो शील्ड है उसका मतलब प्रोटेक्शन का काम कर रहा है। तो ये ब्राजीलियन हाईलैंड जो है यहाँ से जो हवाएं आती हैं उसको रोक लेता है। अब ये अच्छा भी है और बुरा भी है। अच्छा और बुरा जो है ये हम चैप्टर क्लाइमेट के अंदर अंडरस्टैंड करेंगे कि अच्छा कैसे है और बुरा कैसे है, ठीक है। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है, यहाँ पे पैम्पस करके ग्रासलैंड होता है। पैम्पस मतलब आप कह सकते हो जैसे अफ्रीका में आप जाओगे तो अफ्रीका में ग्रासलैंड है सवाना। आपने नेशनल Geography अगर कहीं फॉलो की होंगे तो आपने देखा होगा सवाना ग्रासलैंड्स की बहुत बात होती है, छोटी छोटी ग्रासेस होती हैं। अब देखो ग्रासेस उसी जगह होती है जहां पे पेड़ सस्टेन नहीं हो सकता है, यानी जहां पे बड़े पेड़ उग नहीं सकते उसी जगह ग्रास उगती है। तो यहीं पे बिल्कुल इस रीजन में यहाँ पे ग्रासलैंड है, इसका नाम है पैम्पस, ठीक है, ओके। तो यहाँ से मेरे ख्याल से आपको एक ब्रॉडर ओवरव्यू मिल चुका होगा कि ब्राज़ील किस तरह बना हुआ है, इंडिया कैसे बना हुआ है, ठीक है, मैंने दोनों के बारे में आपको एक ओवरव्यू दिया हुआ है, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पे एक ईस्टर्न घाट है इंडिया के अंदर, ठीक है। मैंने कोशिश की है कि आपको मेजोरिटी ऑफ द इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दूँ, ठीक है। अगर कोई चीज़ ऐसी होगी, यहाँ पे एक indian ग्रेट indian डेजर्ट है जिसको थार डेजर्ट के नाम से भी जा, जा, जाना जाता है, ठीक है। यहाँ पे रन ऑफ कच्छ है, ठीक है, सॉल्ट पैन है ये। इसके साथ में नॉर्थ ईस्टर्न रीजन या अरुणाचल प्रदेश स्टेट्स के बारे में अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज़ मेंशन कर दीजिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टेट्स के बारे में भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। ओके, लेट्स मूव। अब अभी हमने एक ब्रॉडर ओवरव्यू तो ले लिया है कि किस तरह से इंडिया के जो रीजन है उसका डेवलपमेंट होता है, कैसे बना है। एक बार उसका एक अच्छा पर्सपेक्टिव से अंडरस्टैंड कर लेते हैं। For example Himalaya, Himalaya youngest fold mountain है वर्ल्ड का, ठीक है। यंगेस्ट का मतलब होता है इसको बने ज्यादा टाइम नहीं हुआ है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है 2000-4000 साल हुए हैं, 50 टू 70 मिलियन ईयर्स हुए हैं। एक मिलियन में आता है 10 लाख साल, ठीक है। तो इतना टाइम लगता है एक माउंटेन को बनने में। तो कंपेरेटिवली अगर हम बाकी माउंटेन, क्योंकि इसकी जो, इसकी जो हाइट है ना वो अभी भी ग्रो कर रही है। आपने बुक्स में जनरली रेफर किया होगा कि इसका जो हाईएस्ट पीक है that is what, Mount Everest, ठीक है, नेपाल में आता है ये। उसकी हाइट है 848 मीटर्स, ठीक है, eight four, eight eight four eight metre है। बट दैट्स एक्चुअली में अब ये राइज हो रहा है। बहुत सी ऐसी मॉडर्न बुक्स हैं जिसमें अपडेट होकर ये 50 हो चुका है, ठीक है। तो इसकी हाइट जो है कंटिन्यूसली राइज हो रही है, इसके लिए यंग माउंटेन है। और इसकी हाइट की वजह से इसके ऊपर बहुत ज्यादा स्नो कैप्ड होता है। अब ये कहाँ कहाँ फॉल होता है, आप देखेंगे जम्मू कश्मीर से अरुणाचल प्रदेश। अब देखिए यहाँ पे, अब ये है जम्मू कश्मीर। अब जम्मू कश्मीर जो है ये रीजन से अगर हम ट्रैवल करते हैं, मैं इंक चेंज कर देता हूँ इसकी, ओके। अब यहाँ पे नोटिस करिएगा, यहाँ पे नोटिस करिएगा, ये जम्मू कश्मीर है। जम्मू कश्मीर से इस तरह से ये माउंटेन जाता है, फिर आता है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के बाद अब यहाँ पे उत्तराखंड आया, उत्तराखंड के बाद यहाँ पे सिक्किम आएगा, ठीक है, ये सिक्किम आएगा और सिक्किम के बाद ये अरुणाचल प्रदेश आया। तो आप देखेंगे कि ये जो है जनरली फाइव स्टेट में स्प्रेड है, ठीक है। और यहाँ पे यही आथर भी यही कहना चाह रहे हैं, ये बुक भी यही कहना चाह रही है कि जो जम्मू कश्मीर से लेके अरुणाचल प्रदेश तक हमारा हिमालय जो है स्प्रेड है, ठीक। अब हिमालय जो है ये पामिर नॉर्थ से लेके तजाकिस्तान में जो है ईस्ट में, ठीक है, ईस्ट तक स्प्रेड है हमारे अरुणाचल प्रदेश तक। इनफैक्ट थोड़ा सा रीजन इसका हमारे नेबरिंग कंट्री म्यांमार में भी जाता है, ठीक है। इंडिया में कहाँ से है, जम्मू कश्मीर से अरुणाचल प्रदेश। और हिमालय जो है ये सिंगल माउंटेन रेंज नहीं है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक माउंटेन रेंज है, ये ग्रुप ऑफ माउंटेन है। ऐसे बहुत सारे माउंटेन, जैसे फॉर एग्जांपल ये हुआ, उसके बाद एक और माउंटेन रेंज है, उसके बाद एक और माउंटेन रेंज है, इसके बाद एक और माउंटेन रेंज है, ठीक है। इस तरह से इसका माउंटेन रेंज का फॉर्मेशन हुआ है। अब मैंने बताया तो जो सबसे बड़ा माउंटेन रेंज है उसका नाम है हिमाद्री। जो सेकेंड नंबर पे आता है मिडल हिमालय, उसको कहा जाता है हिमाचल। और जो सबसे लोअर रेंज वाला है उसको कहा जाता है शिवालिक, ठीक है। अब यहाँ पे जो हिमाद्री है उसका नाम है trans Himalaya ranges from south to north, ठीक है। अब इसमें बहुत सारे माउंटेन रेंजेस ऐसे भी हैं जो कि नॉर्थ से साउथ भी जाते हैं और बहुत सारे ऐसे भी हैं जो ईस्ट से वेस्ट जाते हैं। कुछ की एज ज़्यादा है, कुछ की कम है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर इंडिया के मैप में देखेंगे तो इस तरह से तो हिमालय फॉर्म होता है, यहाँ से लेकिन कुछ एक और माउंटेन रेंज फॉर्म होता है, इसका नाम है अराकन योमा, ये म्यांमार में है। इनफैक्ट इसी का एक्सटेंशन जो है वो जाके लेटर ऑन आपका अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स बनता है। ये थोड़ा सा डिटेल में मैंने बता दिया, बट आपको समझने के लिए सिर्फ था ये, ठीक है, ओके। अब जो माउंटेन रेंज है वो डिवाइड हुआ है वेस्टर्न हिमालय में, ठीक है, सेंट्रल हिमालय में और ईस्टर्न हिमालय में। वेस्टर्न हिमालय में आता है हमारा कश्मीर, सेंट्रल हिमालय जो है वो कुमाऊं हिमालय है, ईस्टर्न हिमालय को हम कहते हैं असम हिमालय, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ से लेके ना यहाँ तक आपका कश्मीर हिमालय आता है, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो रीजन होता है उसको कुमाऊं हिमालय कहते हैं, और यहाँ से लेके यहाँ तक का जो रीजन होता है उसको असम हिमालय कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पीर पंजाल रेंज है जिसकी वजह से इसको पंजाब हिमालय कहा जाता है। अब देखिए नॉर्थ indian प्लेन की बात मैंने की थी। नॉर्थ indian प्लेन क्या था कि एक बहुत बड़ा रीजन है, जैसे ये जैसे हिमालय खत्म होता है ना, उसके नीचे का जो रीजन था वो रीजन में धीरे धीरे ना सेडिमेंटेशन हुआ और कई हज़ारों सालों तक ही चला और उसकी वजह से बना एक फर्टाइल लैंड जिसको कहा जाता है नॉर्थ indian प्लेन, ठीक है। इसको भी मैप में मैं दिखा दूँगा आपको, फॉर द टाइमिंग इसको अंडरस्टैंड करते हैं। अब ये कहाँ पे, हिमालय में है और पेनिनसुलर इंडिया। पेनिनसुलर इंडिया मतलब जो इंडिया का सदर्न पार्ट है और जो हिमालय का रीजन है, इन दोनों के बीच में आता है, ठीक है। इन दोनों के बीच में जो रीजन है उसको कहा जाता है हमारा नदर्न प्लेन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, ये एक्सटेंड करता है राजस्थान एंड पंजाब में, इन वेस्ट ऑफ एंड असम में, ठीक है। अब मोस्ट ऑफ द जो एरिया है वो फ्लैट है, यानी प्लेन एरिया है, ठीक है, इसीलिए तो उसको कहा जाता है ना प्लेन। अभी थोड़े समय पहले मैंने प्लेटो प्लेन के बीच में डिफरेंस बताया था। प्लेन क्या होता है, ऐसे ऐसी बड़ी से फ्लैट जमीन होती है, ठीक है। अब ये जो लाइन होता है अरावली में है, अरावली बेसिन में है, गंगा रिवर में है, ठीक है, और इसीलिए इसको कहा जाता है गंगेटिक प्लेन एज वेल या गंगा प्लेन, ठीक है, ओके। अब most of the West Beng most of the West Bengal जो है स्टेट है इंडिया का, साथ में बांग्लादेश जो थे, ये one of the very important region थे उस समय के, जो ये नॉर्थ indian प्लेन था या गंगेटिक प्लेन था। बिकॉज आपको पता होगा यहाँ से ना गंगा रिवर आती थी और यहाँ से असम की तरफ से ब्रह्मपुत्र आती थी, जहाँ पे ये लोग मिलते थे, जो जगह ये लोग मिलते थे कन्फ्लुएंस होता था जहाँ पे, उस रिवर का नाम रख दिया इन्होंने मेघना, ठीक है, वो वो रिवर का नाम हो गया मेघना। तो ये भी जो रीजन है, अब यहाँ पे भी बहुत सारी छोटी छोटी रिवर इनको मिलेगी ना, तो ये वाला रीजन जो था ये भी बहुत बड़ा डेल्टा था। और इसी वजह से आप नोटिस करेंगे जब ब्रिटिशर्स हमारे यहाँ रूल करते थे, मेजोरिटी ऑफ द टाइम उन्होंने बंगाल में ही रूल करने का कोशिश किया, क्योंकि बंगाल उस समय जो फ़ूड कम्युनिटी थी, एग्रीकल्चर कम्युनिटी थी, उसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू थी। माइनिंग उतना हाई अमाउंट पे होता नहीं था, तो agriculture community one of the important resource थी उस समय की। तो जनरली आप जितने भी लड़ाई देखेंगे, बैटल्स हुए हैं, चाहे मेडिवल इंडिया में, एंशिएंट इंडिया में, they were generally fought for this specific region, ठीक है, जो डेल्टा रीजन होता था। अब वहाँ पे एक बहुत बड़ा डेल्टा फॉर्म होता है, जैसे ये जाता है तो यहाँ पे ना, यहाँ पे बहुत बड़ा डेल्टा फॉर्मेशन होता है। इस डेल्टा को हम कहते हैं सुंदरबन डेल्टा। और आपको बता दूं ये one of the largest delta है पूरे वर्ल्ड का। अब डेल्टा क्या होता है, डेल्टा देखिए जैसे यहाँ पे आप ये इमेज में देख पा रहे हो, ये रिवर्स है, ये फॉल हो रही है। अब रिवर जो है वो ट्रैवल कर रही है, मान लीजिए this is a location X, और एक्स से जो रिवर है वो वाई में ट्रैवल करेगी। अब जहाँ से रिवर ट्रैवल करना चालू करती है और ये जहाँ पे रिवर खत्म होगी, समुद्र से मिलेगी, उसको माउथ कहा जाता है। अब इतनी चीज़ अगर समझ में आ गई हो तो आगे चलते हैं। अब रिवर यहाँ से ट्रैवल करिए, अब देखो रिवर ट्रैवल करेगी तो ऐसे नहीं ना कि वो बस पानी लेके जाएगी, उसके साथ में बहुत सारे छोटे छोटे सेडिमेंट्स होंगे, वो सेडिमेंट को भी अपने साथ में बाहर ले जाएगी। लेकिन अब जहाँ पे ये चीज़ रिवर खत्म होगी, पानी तो है समुद्र के साथ मिल जाएगा, लेकिन सेडिमेंट का क्या? अब ये जो सेडिमेंट होते हैं ये थोड़े से कंपेरेटिवली जो वाटर होता है, समुद्र का पानी होता है, उससे हल्के होते हैं, जिसके वजह से ये आगे ज़्यादा फ्लोट नहीं कर पाते हैं और ये एक के ऊपर एक लेयरिंग करना चालू हो जाती है। लेयरिंग की वजह से आउटकम क्या होता है कि ये आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल नहीं, नेचुरली एक आइलैंड फॉर्मेशन होता है, और क्योंकि ये आइलैंड पूरा का पूरा सेडिमेंट से बनता है इसीलिए इसको कहा जाता है डेल्टा। ठीक है, अब there are various type of delta. ठीक है, ये जो डेल्टा है ये गंगेटिक डेल्टा के बारे में बताया गया है, सुंदरबन का डेल्टा। अब इसका हाफ जो पार्ट है ना, समवेयर अराउंड 40 टू 45% के आसपास वो इंडिया में आता है और मेजोरिटी पार्ट जो है वो बांग्लादेश में जाता है। ठीक है, ओके। अब जो सुंदरबन नाम है ना, इसके बारे में बताता हूँ। सुंदरबन नाम लिया गया है रिवर सुंदरी ट्री से। सुंदरी एक kind of a mangrove tree होता है, ठीक है, तो जहाँ पे बहुत ज्यादा सुंदरी ट्री थी उस जगह का नाम रख दिया सुंदरबन। वन का मतलब होता है नॉर्थ indian लैंग्वेज में वन का मतलब वन, और बंगा, बंगाली भाषा में उसको वन को ब कर देते हैं, व को ब कर देते हैं, तो वन बन गया बन। ठीक है, तो सुंदरी ट्री का जो फॉरेस्ट है यानी सुंदरबन। ठीक है, ओके, आगे चलते हैं। ओके, अब यहाँ पे जो वेस्टर्न पार्ट है नॉर्दर्न प्लेन का, ये ऑक्यूपाई करते हैं डेजर्ट द्वारा। ठीक है, एक बार देख लेते हैं, ये सारी चीजें पहले अंडरस्टैंड करते हैं। अब डेजर्ट को एक और नाम से आता है मरुस्थल। डेजर्ट का मतलब क्या होता है भाई, अब कुछ नहीं वहाँ से हो सकता है, बंजर हो गया जगह, ठीक है, मरुस्थल है वो, वहाँ पे कुछ भी नहीं उग सकता है। अब राजस्थान जो है उसका मेजोरिटी पार्ट जो है वो डेजर्ट एरिया, इसीलिए आप नोटिस करेंगे कि राजस्थान जो कि इंडिया का सबसे बड़ा स्टेट है, अगर एरिया वाइज मैं बात करूँ तो सबसे बड़ा स्टेट है, फिर भी आप नोटिस करेंगे उसमें पॉपुलेशन बहुत कम है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लॉजिक है कि आप नोटिस करिए ना, यूपी बिहार का जो रीजन है वहाँ पे बहुत सारी रिवर फ्लो करती है, यानी वहाँ पे पानी की कभी कोई कमी नहीं होती है।
पानी बहुत सारा है, प्लेन बहुत सारा है, जिसके कारण आउटकम क्या होता है, जिसके कारण मेजोरिटी ऑफ द पीपल आप नोटिस करेंगे उसी रीजन में रहते हैं। यही तो फंडा है ना। वाई, अब मुझे बताइए, देयर आर टू ऑप्शंस, आप ही को मैं देता हूँ, देयर आर टू ऑप्शंस, एक है डेजर्ट और दूसरा है जहाँ पे बहुत सारे रिसोर्सेज उगते हैं, पानी की अवेलेबिलिटी है, खाना पीना मिल सकता है। आप मुझे बताओ कहाँ रहोगे आप? सिंपल सी बात है ना, आप यहीं पे आके रहोगे जहाँ पे सारी चीज़ें अवेलेबल हो रही हैं। बिल्कुल उसी लॉजिक थे, जो पुराने लोग थे वो इसी टाइम पे यहीं पे रहते थे। आप देखेंगे आज भी जो majority of the population of the world की पॉपुलेशन इधर किसी रिवर के बाद या तो किसी समुद्र के इधर बसी हुई है, कोस्टल रीजन्स में, ठीक है। ओके चलो तो आगे चलते हैं। अब देखो ये कहाँ से कहाँ तक है। यहाँ पे अरावली है, ठीक है, यहाँ पे अरावली है और इसका जो वेस्ट वाला रीजन है, आप एक ऐसे भी कह सकते हो अरावली एक तरह से नेचुरल शील्ड है, क्योंकि डेजर्ट जो है दिन ब दिन इस तरफ स्प्रेड होते जा रहा है और हम लोग भी बहुत अच्छा वंडरफुल काम कर रहे हैं, हम पेड़ काटे जा रहे हैं। तो पेड़ जो होता है ना एक तरह से नेचुरल ऑब्स्ट्रकल है, जिसकी वजह से डेजर्ट आगे फैल नहीं पाता। लेकिन हम क्या कहते हैं, हम हम डेजर्ट बनने में अलग से हेल्प करते हैं, ठीक है, हम अलग से हेल्प करते हैं कि भाई डेजर्ट वाला काम हो जाए। अब यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे तो उसके नदर्न साइड में ना सतलज रिवर बहती है। सतलज रिवर आप यहाँ पे देखिए इमेज में, ठीक है, मैं स्पेसिफिक लोकेशन पे जूम कर देता हूँ। ओके, अब यहाँ पे देखिए ये जो रीजन है ये हमारा ग्रेट indian डेजर्ट हो गया, ठीक है। अब इसके नॉर्थ में अगर हम ट्रैवल करेंगे तो यहाँ पे देखिए बहुत सारी रिवर्स हैं, ठीक है। अब ये जो टर्म पंजाब है ना, पंजाब शब्द का ना मतलब ही है फाइव रिवर्स, जहाँ पे पाँच रिवर मिलती है। पंज, पंज का मतलब होता है फाइव, पाँच रिवर जहाँ मिलती है दैट्स अ पंजाब रीजन, ठीक है। अब यहाँ पे जो रीजन है ये बहुत ज़्यादा पानी है, तो पानी होगा तो ऑफकोर्स पहला थंब रूल क्या है, पानी होगा तो बहुत रीजन वहाँ पे फर्टाइल होगी, जिसके कारण आप नोटिस करेंगे मेजोरिटी ऑफ द मेडिवल में वॉर है वो इसी रीजन के लिए हुआ है, पंजाब के लिए फाइट होता है, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पे बहुत पानी है तो ये एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आप नोटिस करेंगे यहाँ पे पानी की बड़ी कमी है, तो पानी की कमी है तो ये रीजन जो होगा एक तरह से आप कह सकते हो मरुस्थल बन गया है। अरावली रेंज, अब ये जो रीजन है, आप ऐसा नहीं है कि इंडिया में ही सिर्फ आपको डेजर्ट मिलेगा, ये जो पाकिस्तान का ये वाला रीजन है ना जो व्हाइट कलर में है, ये भी पाकिस्तान में डेजर्ट है, ठीक है। ओके, इसके अलावा मैं आपको बताता हूँ नदर्न प्लेन्स के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे आप नोटिस करिएगा तो ये आपका नॉर्थ indian प्लेन्स है, ठीक है। ये आप स्प्रेड कहाँ से हुआ है, गंगेटिक प्लेन्स में हुआ है, ठीक है। आप नोटिस करिए यहाँ पे कितनी सारी रिवर्स फ्लो करती हैं, और अगर आप ये मैप को आपके जो चैप्टर पॉपुलेशन है उसके मैप से आप कंपेयर करेंगे, क्रॉस वेरीफाई करेंगे, तो आप नोटिस करेंगे कि जिधर जिधर पॉपुलेशन ज्यादा है वहां वहां पे बहुत सारी रिवर भी फ्लो कर रही हैं, ठीक है। असम में, जम्मू कश्मीर में, उत्तरांचल में, यानी उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, या मध्य प्रदेश का ये वाला जो बुंदेलखंड रीजन है, ये भी बहुत ज़्यादा पानी यहाँ पे नहीं होता है, भले आपको दिख रही है रिवर्स बट पानी बहुत कम होता है। तो ये सारे रीजन में बहुत कम पॉपुलेशन है। वाई? टेरेन अच्छा नहीं है रहने के लिए सस, तो Physiography बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन सा रीजन फ्लरिश करेगा। आप देखेंगे जितनी भी हाईली पॉपुलेटेड प्लेस हैं पूरे वर्ल्ड में, वो जनरली प्लेन एरिया पे बसे हुए हैं, ठीक है, समतल जमीन है वहां पे, एग्रीकल्चर के लिए हेल्पफुल है, ठीक है। ओके, आगे चलते हैं फिर। अब यहाँ पे आप नोटिस करिए, यहाँ पे जो है पेनिनसुलर इंडिया है। अब पेनिनसुलर इंडिया में ना बहुत सारी रीजन जो है उसको हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं। जैसे पेनिनसुलर इंडिया इस तरह से, ये जो है, अब पेनिनसुलर होता क्या है उसका मतलब समझ लीजिए, any land, any land body जो तीन तरफ से पानी से कवर हो, वन टू एंड थ्री, ये तीन रीजन जो है जहां से पानी से कवर हो उस रीजन को हम कहते हैं पेनिनसुलर इंडिया, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। ओके, तो अब ये जो रीजन है ये पेनिनसुलर इंडिया हुआ हमारा। अब यहाँ पे आप नोटिस करेंगे यहाँ पे आपका वेस्टर्न घाट आता है, यहाँ पे ईस्टर्न घाट आता है, यहाँ पे सतपुरा आएगा, विंध्याज आएगा, ठीक है। ये जो पूरा रीजन है, और इनफैक्ट ये वन ऑफ द वर्ल्ड का ना सबसे ओल्डेस्ट रीजन भी है, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे जो रिवर्स बनती हैं, जो रिवर फॉर्मेशन होती है वो ज़्यादा डीप नहीं होती है, because यहाँ का जो रॉक है वो इग्नियस रॉक से बना हुआ है। इग्नियस रॉक वो रॉक होता है जो मॉल्टन लावा था, हजारों साल पहले, लाखों साल पहले जो लावा था वो कड़क हो गया और उसने सॉलिड शेप ले लिया। तो उस रिवर, उस, उस जो सो, अ, से रॉक को कट करना रिवर के लिए आसान नहीं होता है। तो ऐसी जो ऐसी जो रीजन होता है जनरली उस रीजन पेनिनसुलर इंडिया में फॉल होता है, ठीक है। इसीलिए यहाँ की रिवर्स आप देखेंगे तो गर्मी का मौसम जब आता है तो ये जनरली सूख जाती है, पेरिनियल नहीं होती हैं। पेरिनियल शब्द का मतलब होता है साल भर नहीं बहती हैं, ठीक है। ओके, तो चाहिए तो एक बार हम मैप में देख लेते हैं इस चीज़ को। ओके, हम यहाँ पे मैप पे देखेंगे तो पेनिनसुलर इंडिया पे जूम कर लेते हैं एक बार। अब ये पेनिनसुलर इंडिया है, यहाँ पे हमारा विंध्या रेंज आ गया, यहाँ पे हमारा सतपुरा रेंज आ गया, और यहाँ पे आपका सह्याद्री आ गया है, ये आपका आ गया ईस्टर्न घाट, ठीक है, तेलंगाना प्लाटू। अब तेलंगाना प्लाटू का एक बड़ा सा जो पूरा प्लाटू है ना, तेलंगाना में आता है इसलिए तेलंगाना प्लाटू, लेकिन जनरली क्या करते हैं ये पूरे रीजन को, ये पूरा रीजन जो होता है इसको डेक्कन प्लाटू के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ओके ओके, खाली एक फैक्ट बताना आपको रह गया था कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इंडिया का सबसे हाईएस्ट पीक कौन सा है तो that will be the K two, ठीक है, सेकेंड हाईएस्ट तो कंचनजंगा सिक्किम। लेकिन अगर आपसे कोई पूछ ले कि वेस्टर्न घाट का सबसे ऊंचा पीक कौन सा है तो इट विल बी अनायमुड़ी, ठीक है। यहाँ पे जो अनायमुड़ी है ये आ, सबसे ज्यादा हाईएस्ट पीक है, ठीक है। ओके, इसके अलावा भी बहुत सारे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप अरावली हिल्स में जाओगे तो वहाँ गुरु शिखर है, महेंद्रगिरी में अलग से एक हाईएस्ट पीक है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे रीजन है जहाँ पे हाईएस्ट पीक है, बट आपको जनरली अनायमुड़ी पूछा। अगर मान लो Maharashtra पूछता है तो उसका आंसर होगा कलसुबाई। ये कुछ फैक्ट्स है जो बुक्स में नहीं दिए हुए हैं, बट जनरली आपको पता होना चाहिए अगर आप Maharashtra board की, Maharashtra boards की बुक पढ़ रहे हैं तो, ठीक है।
आगे चलते हैं। अब देखिए इंडिया में ना बहुत ज़्यादा कोस्ट लाइन बहुत हाई कोस्ट लाइन मतलब देखिए जो बॉर्डर एरिया है जहाँ से समुद्र मिलता है, तो इंडिया में बहुत ज़्यादा कोस्टल लाइन, कोस्टल जो एरिया है बहुत हाई है, समवेयर अराउंड 7500 किलोमीटर है। वेस्टर्न और ईस्टर्न साइड दोनों में है। पेनिनसुलर के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। वेस्टर्न कोस्ट लाइन जो होता है ये बहुत ज़्यादा, और ईस्टर्न जो कोस्ट लाइन है उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं। जो ईस्टर्न कोस्ट लाइन है ना, मतलब मान लीजिए दिस इज़ इंडिया का कोस्ट, पेनिनसुलर इंडिया, ये ईस्ट हुआ ये वाला रीजन और ये वाला रीजन वेस्ट हुआ। तो ये वाला रीजन जो है आप नोटिस करेंगे जितने भी मेजर पोर्ट्स हैं वो इसी रीजन में बने। द रीजन है क्योंकि ये वाला रीजन जो है कंपेरेटिवली मोर डीपर है एज कंपेयर टू दिस. ये जो रीजन है ये बहुत ज़्यादा शैलो है, ये जो कोस्ट है ना ये बहुत ज़्यादा शैलो है, ये रीजन जो है बहुत ज़्यादा डीपर है, तो आपको मेजोरिटी ऑफ पोर्ट्स भी यहीं मिलेगा, ठीक है। तो यही बताने की कोशिश हो रही है कि बहुत ज़्यादा डिसिमिलरिटी है दोनों के बीच में। जो वेस्टर्न कोस्ट जो है वो अरेबियन सी का, वो उसमें बहुत ज़्यादा रॉकी कोस्ट है, ठीक है। इसके साथ में हम यहाँ पे नोटिस करेंगे जो वेस्टर्न घाट जैसे जैसे जा रहा है बिल्कुल उसी तरीके से आपका ये वेस्टर्न घाट है, उसी तरीके पे आपका ये जो रीजन है वो भी इसी तरीके से कोस्ट बना हुआ है। अब रीज़न इसका डिफरेंस है, अगर Geography आपने डिटेल में थोड़ा पढ़ेंगे तो ये इसका एक टेक्निकल रीज़न है जो कि ज्योग्राफिस्ट देते हैं कि ये जो रीजन है कट डाउन होकर नीचे गिर चुका है, सबमर्ज हो गया है, ठीक है। तो इसके साथ में आप देखेंगे तो ये मान लीजिए मैं कोस्ट पे खड़ा हूँ तो कोस्ट पे धीरे धीरे जाऊँगा तभी डेप्थ बढ़ेगा ना, लेकिन ऐसा नहीं है। वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न साइड में जब जो हम लोग जब ट्रैवल करते हैं, ये वेस्टर्न घाट में जब हम ट्रैवल करते हैं तो इसका कंपेरेटिवली डेप्थ बहुत जल्दी बढ़ जाता है। इन द सेंस ये जो है रीजन है ये कंपेरेटिवली शॉर्टर है, वेथ जो इसका ब्रेथ है उसमें शॉर्टर है, वेयर इज ईस्टर्न कोस्ट ऐसा नहीं है। वेस्ट ईस्टर्न कोस्ट बहुत ज़्यादा धीरे धीरे राइज होता है, ठीक है। तो इसकी वजह से ये जो है ये ब्रॉडर है, ये भी एक दोनों के बीच में हम कह सकते हैं कि डिस्टिंग्विश करने के लिए आसानी हो जाएगी, डिसिमिलरिटी है दोनों के बीच में, ओके। अब इसके अलावा हम लोग अगर नोटिस करेंगे तो जो रिवर्स फॉर्म होती है वेस्टर्न घाट में, दे आर कंपेरेटिवली ये एस्चुरी बनाती है, बिकॉज ये वेस्टर्न घाट है, ठीक है, यहाँ से रिवर फ्लो हो रही है तो रिवर की स्पीड बहुत हाई होती है और छोटी रिवर होती है, तो ये ज़्यादा मटेरियल कैरी नहीं कर पाती है। सेकेंडली मैंने बताया था पेनिनसुलर इंडिया की जो रिवर्स होती हैं वो रिवर्स हार्ड सरफेस पे होती है, रॉकी सरफेस पे होती है, तो वो कट डाउन नहीं कर पाती है इतना जल्दी, तो ये पानी में सीधा मिल जाती है और एस्चुरीज बनाती है। एस्चुरीज कैसा होता है जहाँ पे ना, अब देखो डेल्टा रीजन में ये जो रिवर फ्लो हो रही है, ये रिवर एक्चुअली में इसके साथ में अगर मैं इसका थ्री डी व्यू दिखाऊं तो इस तरह से ये रिवर यहाँ पे ऐसे फ्लो हो रही है और रिवर इतने रीजन को, ये जो लैंड एरिया ना, इतना रीजन को कट कर चुकी है, ये कट कर चुकी है। हमको ऊपर से इतना ही दिखता है, ये जो ऊपर का रीजन है यही दिख रहा है हमको, लेकिन अंदर से इतना कट कर चुकी है। बट कट करने की वजह से इतनी जो मिट्टी है वो जमा करेगी ना आके जाके, लेकिन हम एस्चुरीज में देखेंगे कि इतना डेप्थ नहीं कटा जाता है। जो जो समुद्र है जहाँ पे ये मिलने वाली है और जो रिवर है, for example this is river और this is सी, तो जहाँ पे ये दोनों मिलती हैं वो ऑलमोस्ट सेम हाइट का होता है, ऐसा नहीं ज़्यादा डेप्थ में है हाइट पे है, ठीक है, तो जिसकी वजह से ज़्यादा मिट्टी कैरी नहीं कर पाती, तो ये एस्चुरीज बनाती हैं। ये एक सिंपल सा डिफरेंस है। चाहिए था तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं नेक्स्ट लेक्चर जो बनाऊंगा उसके अंदर एस्चुरीज और डेल्टा के बारे में डिटेल में कोशिश करता हूँ कि आपको एक बार अंडरस्टैंड करवा दूँ, ठीक है। ओके, आगे चलते हैं। अब यहाँ पे नोटिस करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा स्लोप हाई है इसका, ठीक है, वेस्टर्न घाट में स्लोप बहुत हाई है। वेर ये वाला जो रीजन है इसमें आप देखेंगे बहुत बड़ी बड़ी रिवरें आती हैं जो, जो कि नॉर्दर्न साइड से फ्लो करती है, जैसे गंगा हुई, ब्रह्मपुत्रा हुई, आ, महानदी हुई, गोदावरी हुई, कावेरी हुई, ठीक है, ये बहुत बड़ी बड़ी रिवर्स हैं। वेर यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे हार्डली दो रिवर्स को छोड़ के बाकी सारी रिवर जो है वेस्टर्न साइड में अपना डेल्टा बनाती हैं, ठीक है। दो रिवर कौन सी है, नर्मदा हुई एंड तापी हुई, ये दो रिवर जो है अरेबियन सी में जाके। अब नर्मदा रिवर जो है आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, सरदार सरोवर डैम इसके ऊपर बना है, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी आपने इनके बारे में सुना तो होगा ही, ठीक है, सरदार पटेल का स्टैचू बनाया हुआ है, highest in the world. Okay, अब आइलैंड ग्रुप है, इंडिया में बहुत सारे आइलैंड है, ऐसे नहीं एक दो हैं, बहुत सारे आइलैंड्स हैं। और जैसे for example Bay of Bengal में बहुत सारे आइलैंड है, फिर आर्टिफिशियल डेल्टा आइलैंड्स भी हमारे पास। जो फेमस आइलैंड्स है या यूनियन टेरिटरी, एक है लक्षद्वीप और एक है हमारा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। लक्षद्वीप जो है ये मान लीजिए ये इंडिया है, इंडिया में ये जो रीजन है ये लक्षद्वीप आता है और इंडिया में ये चेन्नई है, चेन्नई से एग्जैक्ट सामने जाएंगे तो अंडमान एंड निकोबार आता है। ये दो इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं। अब अंडमान एंड निकोबार में एक और फैक्ट बता रहा हूँ, अंडमान एंड निकोबार में ना इंडिया का ओनली एक्टिव वॉल्केनो है जिसका नाम है बैरन आइलैंड, ठीक है, ये इंडिया का ओनली एक्टिव वॉल्केनो है। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ब्राजील के बारे में डिस्कस करेंगे। आज के लेक्चर में बस इतना ही पढ़ते हैं।
Thank you guys for watching the video. If you guys like the video, do share it among other students as well. Subscribe to the channel.